हेलो ट्रेडर्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा मार्केट Analysis Video. देखते हैं सिक्सटीन ऑफ जुलाई यहाँ पे निफ्टी, bank nifty और फिन निफ्टी में हम कहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं और उसके पीछे उसका लॉजिक क्या होगा। कल यहाँ पे हमें bank Nifty as well as fin Nifty दोनों की यहाँ पे एक्सपायरी देखने मिलने वाली है। रीज़न इज़ वेरी ईजी, क्योंकि वेडनेसडे के दिन यहाँ पे हॉलीडे है, तो bank nifty की जो एक्सपायरी होगी वो शिफ्ट होगा ट्यूसडे के दिन। तो कल हमें bank Nifty as well as fin Nifty का एक्सपायरी देखने मिलेगा। एक मजे की बात यहाँ पे ये है कि दोनों की एक्सपायरी है, दोनों banking like financial related sectors है और दोनों में काफ़ी अच्छा सेटअप बना है, तो डेफिनेटली कल एक मोमेंटम आ सकता है। एक ज़रूर एक बेसिकली वहाँ पे कॉशन है कि नेक्स्ट वीक हमें यहाँ पे बजट देखने मिलने वाला है, थोड़े से प्रीमियम इन्फ्लेटेड है, लेकिन एक्सपायरी की यही खास बात है कि जब टाइम चला जाएगा तो अच्छा खासा यहाँ पे डीके हो जाएगा, उसके बाद में भी एक अच्छा खासा हमें मोमेंटम का भी यहाँ पे मार्केट में चांस मिले। तो लेवल्स काफ़ी क्लियर है, सेटअप काफ़ी क्लियर है, बस वेट करना है। अगर प्रॉपर टाइम पे प्रॉपर लेवल्स ट्रिगर होंगे तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा मोमेंटम मिल सकता है। तो चलिए डिस्कस करते हैं हम यहाँ पे किस तरह ट्रेड कर सकते हैं, उसके पीछे उसका लॉजिक क्या है। कल मैंने आपके साथ वीडियो नहीं बनाया था, थोड़ा मैं बाहर था, लेकिन मार्केट ने आज क्या किया है उसके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं, फिर डिस्कस करेंगे कि नेक्स्ट यहाँ पे किस तरह प्लानिंग की जा सकती है। देखिए bank nifty में सॉर्ट ऑफ एक पैटर्न बन रहा है, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे ड्रॉ करके रखा है टाइम सेव करने के लिए आपका। देखिए यहाँ पे रफली आप देखोगे तो एक थोड़ा सा अगर आप देखो कि हेड एंड शोल्डर जो पैटर्न है उस तरह से मार्केट ने यहाँ पे कुछ बनाया है, राइट। मार्केट यहाँ से फॉल किया, बाउंस अगेन काफ़ी अच्छा deep almost till the support part या सॉरी रेजिस्टेंस पार्ट, फिर वापस एक बाउंस, आज मार्केट यहाँ पे क्लोज किया। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगर नेक्स्ट मोमेंटम आता है तो काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट हमें ऑन द हायर साइड यहाँ पे bank nifty में देखने मिल सकता है, ठीक है। And almost same sort of zone है कि जो आपको फिन निफ्टी में देखने मिलेगा, जिसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। सेकंड अगर आप देखते हो यहाँ पे एक बहुत अच्छा गैप है, तो मैंने जब मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा था तब मैंने आपके साथ डिस्कस किया था, मार्केट में नीचे की तरफ एक गैप है, अपर ऊपर ऊपर की तरफ एक गैप है। मार्केट कहीं ना कहीं पहले एक गैप फिल करेगा और फिर दूसरा गैप फिलअप करने के लिए जाएगा। अब डाउन साइड का गैप ऑलरेडी फिलअप हो चुका है, उसके बाद अभी नया जो फिर जो पेंडिंग गैप है वो आपका हायर साइड पे है, तो मार्केट को अब जाना है तो जाना है अपर साइड पे और कहीं नहीं जाना, ठीक है। तो बस हमें वेट करना है प्रॉपर लेवल ट्रिगर होने का और उसके बाद हम यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। Second most important thing, market जैसे मैंने बोला नेक्स्ट वीक बजट है, प्रीमियम बढ़े हुए हैं, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पे वॉलेटिलिटी भी ज़्यादा है। अगर आप ये वाला कैंडल अगर देखते हो, मार्केट ने ऑलमोस्ट उस वक्त का जो हाई था वहां से डायरेक्टली लो तक फॉल किया, फिर यहाँ पे रिकवरी करना शुरू किया। तो काफी बड़े लेवल पे यहाँ पे स्टॉप लॉस हंटिंग हो रही है। ऐसे छोटे मोटे सिर्फ वीक हैंड्स को भी नहीं, यहाँ पे बड़े बड़े ऑपरेटर दूसरे ऑपरेटर को भी यहाँ पे निकालने का ट्राई कर रहा है। तो ये सॉर्ट ऑफ यहाँ पे कोशिश चल रही है। यहाँ पे मार्केट में छोटे ट्रेडर से लेके बड़ा ट्रेडर यहाँ पे दोनों यहाँ पे अच्छे खासा फाइट कर रहे हैं एंड डेफिनेटली उस हिसाब से हमें वॉलेटिलिटी भी मार्केट में देखने मिल रही है। ओके, अगर आप देखते हो यहाँ पे रफली एक जोन बन चुका है, इसके ऊपर हमें अभी तक को, कोई कैंडल क्लोज नहीं मिली, तो कल के लिए हमारे लिए कंफर्मेशन यही है कि 52,600 के ऊपर अगर कोई कैंडल हमें क्लोजिंग मिलता है तो डेफिनेटली यहाँ पे बाइंग लेवल ट्रिगर होगा। 52,800 एक बेसिक हमारा टारगेट रहा है कि मार्केट यहाँ तक जा सकता है, लेकिन यहाँ पे आने के बाद अगर मार्केट रुका और उसके बाद अगर ब्रेकआउट आता है तो वो काफी फास्ट एंड फ्यूरियस मोमेंटम हो सकता है, जो कि हमें एक जीरो टू हीरो का ट्रेड बना के दे सकता है।
ठीक है। और ये जितना लेट बने उतना हमारे लिए अच्छा है। बेसिकली अगर सुबह ग्यारह बारह बजे बना मे भी मोमेंटम मिल जाए, लेकिन प्रीमियम कितना स्पाइक होगा थोड़ा आ, बता नहीं सकते। लेकिन यही अगर साढ़े बारह एक दो बजे ढाई बजे या फिर कभी कभी वेरी रेयर सिनेरियो में तीन बजे ब्रेकआउट आता है जो साढ़े तीन तक चलता है, जो कि काफ़ी रेयर टाइम होता है, लेकिन वो भी अगर हुआ तो डेफिनेटली यहाँ पे मोमेंटम जो होगा तो आपका बीस रुपए का ऑप्शन मोर देन वन ट्वेंटी यहाँ पे होने के चांसेस हो जाएंगे, ठीक है। मतलब सौ रुपये वन ट्वेंटी इस तरह से आराम से वो चला जाएगा, तो आपको बहुत अच्छा यहाँ पे मल्टीफोल्ड रिटर्न मिल सकता है। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट यही है कि आपको पेशेंटली वेट करना पड़ेगा कि मार्केट में वो सेटअप बन रहा है। हो सकता है मार्केट में वो सेटअप ना बने, दूसरा ही कुछ दूसरा सेटअप मार्केट प्ले आउट करते हुए मार्केट मोमेंटम कर दे, तो वो मिस हो सकता है। लेकिन डेफिनेटली अगर आप एक पर्टिकुलर सिस्टम अगर आप लेके बैठते हो, आपको मार्केट कभी ना कभी चांस देगा, और अगर आपका सेटअप सही है, रिस्क रिवॉर्ड आपने मैनेज किया है, तो आपको उसका बेनिफिट भी मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे मॉर्निंग में अभी देखिए ऑलमोस्ट अगर फिफ्टीन जो आज का दिन है, मार्केट ने यहाँ पे टाइम पास किया, एंड में थोड़ा सा ब्रेकआउट देते यहाँ पे आके क्लोज कर दिया है। तो कल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है मार्केट फ्लैट खुलता है या फिर हल्का फुल्का गैप अप गैप डाउन भी खुले, दोनों केसेस में अगर फिफ्टी टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के ऊपर क्रॉस करता है हमारे लिए वापस यहाँ पे बाइंग ट्रिगर होगा, टारगेट फिफ्टी टू थाउजेंड एट हंड्रेड और उसके बाद हमारा टारगेट फिफ्टी थ्री थाउजेंड होगा। और अगर मार्केट अगर यहाँ पे कहीं पे भी होल्ड किया, ओके, नियर बाई एट हंड्रेड से लेके फिफ्टी थ्री थाउजेंड लेवल, दो सौ पॉइंट के आसपास कहीं पे भी अगर मार्केट होल्ड करता है एटलीस्ट एन आवर, एक आवर तो यहाँ पे मिनिमम मार्केट में रुकना चाहिए। उसके बाद अगर अपर साइड फिर से ब्रेकआउट करता है, मार्केट काफी अच्छा मोमेंटम कर सकता है। ओके, यहाँ पे आपको थोड़ा चाहिए तो आप रेफरेंस निफ्टी का भी ले सकते हो। निफ्टी यहाँ पे कंटिन्यूसली अपर साइड मोमेंटम कर रहा है, तो वहां पे अगर निफ्टी फिर से ऑल टाइम हाई की तरफ जा रहा है या फिर even sideways to positive hold कर रहा है, दोनों सिनेरियोज में हमें हमारे लिए अच्छा है, क्योंकि bank nifty वहां पे मोमेंटम कर सकता है। देखिए कल बड़ा पैसा यहाँ पे bank nifty और फिन निफ्टी में लगेगा, क्योंकि वहां पे एक्सपायरी होगी, तो हो सकता है निफ्टी कंप्लीटली अंडर परफॉर्म करे, मतलब निफ्टी साइडवेज चला जाए। या फिर दूसरा ये सिनेरियो हो सकता है कि सभी लोग रिटेलर्स यहाँ पे फिन निफ्टी और bank nifty में फंस जाएंगे और बड़े लोग यहाँ पे निफ्टी में बहुत बड़ा मोमेंटम कर देंगे। तो ईजी है, पहले पाँच दस मिनट में आपको देखना है मूव कौन कर रहा है और उसके बेसिस पे आपको डिसाइड करना है कि एक्चुअल पैसा कहाँ पे लग रहा है, वही वहीं पे आपको आपका फोकस रखना है। अगर आपको दिखता है बड़ा पैसा निफ्टी bank nifty में लेगा तो आपको मार्केट में कैंडल्स मोमेंटम होते हुए दिखेंगे, ऐसा नहीं कि दिखेगा नहीं, मार्केट आपको हिलते हुए दिखेगा। और सेकेंडली अगर आपको निफ्टी में बड़ा लोग पैसा लगा रहा है तो वहां पे आपको निफ्टी में बड़े बड़े कैंडल देखने मिल जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आप निफ्टी की बात ही करते हो तो यहाँ पे निफ्टी का थोड़ा चार्ट हम देख लेते हैं। देखिए ये वाला चार्ट, बड़े बड़े कैंडल्स बनने लगे और मार्केट आप कहीं पे भी यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं तो चांस देगा, कुछ ना कुछ प्राइस एक्शन बनाएगा, तो वहां पे आप उसका फायदा उठा पाओगे। तो बस देखना है कि कैंडल्स बड़े कहाँ पे बन रहे हैं और उसके बेसिस पे आपको डिसाइड करना है कि कहाँ पे आपको रखना है, कहाँ पे नहीं रखना है, ठीक है। Now coming back to the bank Nifty, अगर यहाँ पे bank nifty में सेलिंग के लिए जाना है तो देखिए एक तो बायर यहाँ पे जो बॉटम में से बाइंग करके गया, दूसरा बायर रफली आप बोलो यहाँ पे, क्योंकि इस लेवल के आसपास bank nifty काफी अच्छा सपोर्ट बनाने का ट्राई कर रहा है, ठीक है। और ये हमारे रेजिस्टेंस जोन है, तो अगर मार्केट नीचे आता है तो सेलिंग हमारे लिए तभी ट्रिगर होगा जब मार्केट फिफ्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड के नीचे क्रॉस होगा। ओके, फिफ्टी टू थाउजेंड टू हंड्रेड। जब तक मार्केट इसके ऊपर है तब तक वो बेसिकली पॉजिटिव सेंटीमेंट में ही है। हो सकता है थोड़ा नीचे ट्रैप करने के लिए आए और लेकिन फिर से इसी तरह से मार्केट अपर साइड मोमेंटम कर सकता है। लेकिन इसका एक सिंपल प्राइस एक्शन आप देखते हो तो आपको दिखेगा ये मोमेंटम किया, रिट्रेसमेंट किया, वापस यहाँ पे खड़ा है। जैसे मार्केट इसके ऊपर निकलेगा ये हायर हाई स्ट्रक्चर में चला जाएगा, नहीं तो सेलर के लिए यही चांस है मार्केट को नीचे लाने के लिए। लेकिन कंफर्मेशन तभी मिलेगा जब ये वाला लेवल निकल जाएगा। इसका मतलब जो प्रीवियस आप बोल सकते हो हायर लो है वो निकलेगा, ठीक है। तो आपको बस वेट करना है कि जब ये बायर की स्टॉप लॉस हिट होंगे तभी आपको डाउन साइड यहाँ पे मोमेंटम या फिर डाउन साइड का आपको व्यू रखना होगा, ठीक है। तो काफी ईजी रहेगा जब तक मार्केट मोमेंटम में है। यहाँ पे भी देखिए काफी अच्छा एक फ्री ट्रेड सॉर्ट ऑफ हुआ, मार्केट टॉप से लेकर डायरेक्टली बॉटम तक गिरा और तुरंत यहाँ पे बाइंग आई, मतलब फ्रेश बायर से यहाँ पे बैठे है। जब तक ये निकलेगी नहीं तब तक मार्केट गिरेगा नहीं, ओके। हो सकता है थोड़ा डराने के लिए आए लेकिन गिरने के चांसेस कम रहेंगे। तो 52,200 important level for selling, 52,600 important level for buying. इसके बीच में sort of a no trading zone, sideways हुए, एक्सपायरी भी है, तो काफी अच्छा प्रीमियम डीके हो सकता है, okay. Now coming to the next point which is Nifty. देखिए निफ्टी यहाँ पे जो आप अगर आप ये नॉर्मल मार्केट होता था तो काफी इजी था, ये मार्केट यहाँ पे साइडवेज चला गया है, ये ब्रेकआउट किया, यहाँ से मोमेंटम कर रहा है, हो सकता है नीचे चला जाए, तो हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट लेवल हम डायरेक्टली निकाल सकते थे, सेलिंग के हिसाब से मार्केट को देख सकते थे, ठीक है। लेकिन निफ्टी जो है ऑल टाइम हाई के आसपास है। सेकेंडली अगर इसका वन डे का चार्ट देखते हो ना, थोड़ा वियर्ड तरीके से लाइक निफ्टी मूव कर रहा है, right. Continuous green candle, continuous एक डायरेक्शन में, थोड़ा रिट्रेसमेंट नाम की कोई चीज है नहीं, लाइक सॉर्ट ऑफ चल रहा है चल रहा है चल रहा है ऊपर, सॉर्ट ऑफ आप एक बोलो रैली चल रही है। ये रैली कब तक चलेगी? मे भी हो सकता है ये चलेगी टिल दी बजट. बजट का फिर जिस तरह से आउटकम आएगा उसके बेसिस पे फिर मार्केट रिएक्ट करना शुरू करेगा। हो सकता है नीचे चला जाए, हो सकता है ऊपर चला जाए, हो सकता है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को तोड़ के ऊपर निकल जाए, ठीक है। अभी यहाँ पे कोई कमेंट करने में कोई मतलब नहीं बनेगा क्योंकि वो उस वक्त फाइनेंस मिनिस्टर क्या बोलेगा उसके ऊपर मार्केट रिएक्ट करने वाला है, ना कि उस वक्त किस तरह से स्ट्रक्चर बना हुआ है। हो सकता है इसी तरह से मार्केट चले, एक ऐसा इस तरह से भी कैंडल बना दे, मतलब छः सात आठ परसेंट नौ परसेंट का भी बना सकता है, क्योंकि अगर मार्केट यहाँ पे नौ नौ साढ़े नौ परसेंट का अगर कैंडल बना सकता है तो यहाँ पे भी पॉसिबल है upper side as well as lower side. तो जब वो चीज़ें पास आएगी, चीज़ें मोर क्लियर हो जाएगी, तब हम वहाँ पे थोड़ा इन डिटेल में डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए हमारे लिए ये प्लान करना कि मार्केट गिरेगा, बहुत ऐसा कंटिन्यूस ऊपर जा रहा है, या फिर इस तरह से मोमेंटम पॉसिबल नहीं है, प्राइस एक्शन के हिसाब से नीचे आना चाहिए, ये ऐसा नहीं चलता है। सेंटिमेंट के साथ मार्केट खेलता है। कुछ लाइक मेरे ख्याल से लास्ट वीक मेरे ख्याल से मैंने आपको डिस्कस किया था कि जब निफ्टी ऐसे सिनेरियोज में होता है तब मार्केट आपका स्टॉप लॉस हंटिंग वंटिंग इतना छोटे छोटे चीज़ों पे काम नहीं करता। उस वक्त लोगों का सबसे बड़ा जो आ, उनका ये होता है बेसिकली element which is psychology, उसके साथ मार्केट खेलता है। तो यहाँ पे साइकोलॉजी मार्केट लोगों का डिस्टर्ब करते चलेगा। किस तरह करेगा, वो बोलेंगे मार्केट सेलिंग में आ रहा है, लेकिन मार्केट थोड़ा नीचे आके घूम जाएगा, फिर वापस वो सेलिंग का ट्राई करेंगे, फिर नीचे आके घूमेगा। और इस केस में जो कोई बाइंग का भी ट्राई करेगा तो उसको भी लॉस होगा, क्योंकि मार्केट ज्यादा बड़ा हाई नहीं बनाएगा, हल्का सा मुंह ऊपर निकलेगा, फिर से गिरेगा, फिर से ऊपर चला जाएगा। तो इस केस में जो बायर बीच में आने का ट्राई करता है वो उसको प्रॉफिट नहीं मिलता। साथ ही साथ टाइम टू टाइम जो जो सेलर यहाँ पे ट्राई करते रहते कि अब गिरेगा अब गिरेगा, उनको भी मार्केट निकाल देता है। टिल द पॉइंट दोनों यहाँ पे हार मान लेते हैं कि मार्केट यहाँ से मोमेंटम नहीं करेगा, एंड उसी पॉइंट से मार्केट एक बड़ा मोमेंटम करता है। तो इस तरह साइकोलॉजी से खेला जाता है। वो कब तक खेलेगा, तो हमारे पास अभी कुछ इवेंट्स है, हम उन इवेंट्स को देख सकते हैं, उसके बेसिस पे हम थोड़ा डिसाइड कर सकते हैं कि मार्केट में किस तरह मोमेंटम आ सकता है। सेकेंडली यूएस में कुछ न्यूज़ आने वाले, मेरे ख्याल से दो कुछ न्यूज बड़े न्यूज़ है, तो उसके बेसिस पे भी मार्केट थोड़ा ऊपर नीचे रिएक्ट कर सकता है। लेकिन हमारे लिए अभी इंपॉर्टेंट यूएस का न्यूज़ नहीं रहेगा, मतलब ग्लोबल न्यूज़ इतने इंपैक्ट करेंगे लेकिन हल्का फुल्का करेंगे। इंपॉर्टेंट इवेंट हमारे लिए खुद का इंडिया का बजट है, ठीक है, तो उसके बेसिस पे ही मार्केट बड़ा मूव करने का यहाँ पे चांसेस ज़्यादा है। तो निफ्टी में फिलहाल जब तक ट्रेंड चल रहा है, भले ही यहाँ पे मार्केट नेगेटिव पैटर्न बनाया है, हमें यहाँ पे बाइंग की तरफ ही मोस्टली व्यू रखना है, ठीक है। तो सेटअप बनेगा तो ही ट्रेड लेना है। लेवल होगा 24,630, इसके ऊपर अगर मार्केट निकलता है, निफ्टी निकलता है, डेफिनेटली ये बाइंग होगा। उस केस में 24,720 के आसपास जा सकता है। अगेन ऑल टाइम हाई के आसपास है। अब तक हमने तीन चार बार ऑल टाइम हाई के आसपास के ऊपर के लेवल निकाले, मार्केट ने एग्जैक्टली उनको रिस्पेक्ट किया है, लेकिन नो गारंटी की चलेगा। क्यों? क्योंकि ऑल टाइम हाई के आसपास कहाँ पे भी कुछ नहीं होता है, बस हम एक अंदाजा लगाते हैं कि नॉर्मल निफ्टी इतना मूव करता है, उसके बेसिस पे यहाँ तक जा सकता है, वहां से टर्न अराउंड कर सकता है, ठीक है। सेकेंडली, अगर निफ्टी नीचे आता है डायरेक्टली सेल नहीं करना है, सेलिंग के लिए प्राइस एक्शन होना जरूरी होगा। क्यों? नॉर्मल पैटर्न के हिसाब से तो डायरेक्टली सेल किया जा सकता है। हमने सेम चीज यहाँ पे भी मेरे ख्याल से डिस्कस की थी, यहाँ एग्जैक्टली यहाँ पे इस तरह से कुछ लेवल बनाया था मार्केट ने, हमने ये भी डिस्कस किया था। हमने क्या था कि 400 के आसपास प्राइस एक्शन होना चाहिए, और जो मार्केट ने यहाँ पे एग्जैक्टली किया था 15 मिनट्स के ऊपर क्लियरली दिखेगा। आप 5 मिनट्स के ऊपर जाके देखिए, 3 मिनट के ऊपर जाके देखिए, 1 मिनट के, और आपको क्लियरली दिखेगा कि मार्केट ने बहुत अच्छा 400 के आसपास आके बाउंस करके फिर फॉल किया था। तो एग्जैक्टली सेम सिनेरियो यहाँ पे रिक्वायर्ड होगा। लेकिन और यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, लास्ट टाइम मार्केट ने यही किया था, सेम पैटर्न, राइट। यहाँ पे एक साइडवेज रीजन में होल्ड किया, ब्रेकआउट किया, पैटर्न बनाया और जोर से गिरा। अगेन मार्केट यहाँ पे थोड़ा साइडवेज रीजन में होल्ड कर रहा था, फिर यहाँ पे ब्रेकआउट किया, सेम पैटर्न यहाँ पे बनाया कि यहाँ पे फिर से ये जोर से गिरेगा, चांसेस कम है, ठीक है। अभी एक्चुअली होना तो नहीं चाहिए, लेकिन हो सकता है, जैसे मैंने बोला मार्केट साइकोलॉजी के साथ खेलता है ऑल टाइम हाई के आसपास, मार्केट फिर से एग्जैक्टली चार्ट रिपीट कर सकता है। नॉर्मली चार्ट इतना जल्दी रिपीट नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे हो भी सकता है। तो it's all about psychology, market किस तरह खेलेगा पता नहीं, तो हमें वेट करना है। अगर मार्केट मूव करेगा तो आपको बस आपका ट्रेंड एज अ फ्रेंड पकड़ के उसके उसी में वहां पे आपको ज्वाइन होना है, ठीक है। सिंपल चीज, सेलिंग बस डायरेक्टली करना नहीं है। सेलिंग के लिए यहाँ पे प्राइस एक्शन इंपॉर्टेंट है, बाइंग के लिए डेफिनेटली हम डायरेक्टली यहाँ पे रख सकते हैं, क्योंकि ऑल टाइम हाई के आसपास मार्केट मोमेंटम करेगा, क्योंकि सेलर यहाँ पे ट्राई करेगा, चलो ये टॉप बन गया, ये डबल टॉप बनेगा, कुछ भी देखते हुए सेल करते जाएगा।
एंड यहाँ पे उनके स्टॉप लॉस लगते चलेंगे, मार्केट यहाँ पे नया ऑल टाइम हाई क्रिएट हमेशा करता जाएगा, ठीक है। बहुत स्ट्रेच कर रहा हूँ लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए मैं इनको बता रहा हूँ। अब आते हैं हमारा लास्ट पॉइंट जो कि है फिन निफ्टी। यहाँ पे भी एक अच्छा खासा जीरो जीरो बन सकता है, ठीक है। अब उसके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं। यहाँ पे भी देखिए डाउन साइड गैप था, भर दिया। अब यहाँ पे गैप कौन सा है, अपर साइड। सेकेंडली इस रेंज में ट्रेड कर रहा है, राइट। ये जो लेवल था यहाँ पे इसने एक ब्रेकआउट करने का ट्राई किया, नीचे आया, प्राइस ने सपोर्ट नहीं किया, राइट, नीचे चला गया, नो इश्यूज। वापस मार्केट आया है सेम लेवल के आसपास, अब वापस इसी तरह से नीचे जाने के चांसेस थोड़े कम है, ठीक है। जा, जाएगा तो डेफिनेटली 23,575 बोलो 50 बोलो, इस जोन के आसपास हम सेलिंग को देख सकते हैं फिर निफ्टी को। लेकिन मेरे हिसाब से चांसेस ज्यादा है कि मार्केट यहाँ पे कहीं पे भी खुल जाए या फिर इवन गैप अप खुल जाए एंड यहाँ पे ये निकालने का ट्राई करें, ये जो गैप है ये कंप्लीटली फिलअप करने का कल यहाँ पे फिर निफ्टी ट्राई कर सकता है। मॉर्निंग में करेगा तो भी यहाँ पे कोई इशू नहीं, हमें एक स्पाइक मिलेगा क्योंकि गैप जो होता है नॉर्मली फास्ट फिलअप होता है। जैसे कि देखिए यहाँ पे भी एक गैप है, मार्केट फास्ट आया, फास्ट आया, फास्ट आया, नॉर्मली एक ही टाइम आना चाहिए, यहाँ पे तीन तीन बार आया, कोई फर्क नहीं पड़ता। सेकेंडली यहाँ पे इसने ट्राई किया, थोड़ा फास्ट मोमेंटम किया, लेकिन ट्रैप करते हुए नीचे चला गया, ठीक है, नो इश्यूज। यहाँ पे निकलेगा तो अगेन यहाँ पे सेम हम फास्ट मोमेंटम एक्सपेक्ट करेंगे। अगर यहाँ पे स्लो मोमेंटम दिखाता है हो सकता है वो ट्रैप है, तो काफी इजीली साइंस मिल जाएंगे। गैप फिलअप होना है तो मार्केट बहुत जल्दी जल्दी इस तरह से ऊपर चला जाएगा। तो कल गैप फिलअप के हिसाब से प्रायोरिटी हमारी ज्यादा होगी, मतलब हम यहाँ पे पॉजिटिव व्यू के हिसाब से मार्केट में कल फिन निफ्टी हो, bank nifty हो या फिर निफ्टी हो को देखेंगे। और जो सेलिंग व्यू है वो थोड़ा हम कॉन्जर्वेटिव व्यू से लेंगे, अच्छा खासा प्राइस दिखेगा, लेवल ट्रिगर होंगे डाउन साइड के, तभी यहाँ पे व्यू बनाएंगे। बीच का जो जोन होगा हमारे लिए नो ट्रेडिंग होगा, क्यों? क्योंकि साइडवेज मार्केट है प्लस एक्सपायरी है, अच्छा खासा प्रीमियम होगा, ऑप्शन बाय के लिए बेनिफिट नहीं रहेगा, ठीक है। सिंपल एज दैट, चीजें सिंपल रखिए, कल अच्छा मोमेंटम मिल सकता है, बस आंखें खुली रखिए, लेवल्स को वॉच कीजिए, सेटअप देखिए, रिस्क रिवॉर्ड मिला तो ट्रेड रखा, वरना आप यहाँ पे ट्रेड मत कीजिए, सिंपल एज दैट, ठीक है। इवन आप अगर आप चाहते हो, सेफ्टी चाहते हो, जब तक बजट नहीं खत्म होता आप इवन अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि मार्केट वोलेटाइल डेफिनेटली रहने ही वाला है। Okay, that's all for today, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Hope you understood something and समझता है definitely make sure to like it. Okay, thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.